तो अभी तक हम लोगों ने बातें क्या कर ली, Basics की बात कर ली ग्रुप थियरी में, होमोमॉर्फिज्म, आइसोमॉर्फिज्म, फिर Automorphism, तो दूसरी सीरीज आई हमारी, Automorphism की बात करी हमने, Automorphism के ग्रुप्स जो होते हैं ए ऑफ जी की बात करी, इनर Automorphism की बात कर ली, आउटर Automorphism की बात कर ली, इनके रिगार्डिंग थियरम्स देख लिया हमने। और एक थियरम तो हम प्रूफ कर रहे थे, उसमें हमें प्रॉब्लम आई कि नॉर्मल सब ग्रुप क्या है या किसी नॉन एम्प्टी सेट एच को, जो जी का नॉन एम्प्टी सेट है उसको सब ग्रुप कैसे प्रूफ करेंगे, नॉर्मल सब ग्रुप क्या है, क्वेसेंट ग्रुप क्या है, वो सारी चीज़ें I hope आपको आनी चाहिए। बट क्लियर एक्सप्लेनेशन का प्रॉमिस मेरा है, इसलिए मैं उन सारी चीज़ों को खुद ही क्लियर करूँगा अपने लेक्चर्स में। और जहाँ कहीं भी ऐसी ज़रूरत होगी वहाँ मैं एक्स्ट्रा एक जो वीडियो लेक्चर है वो इंट्रोड्यूस करता हूँ, वो Knowledge-Capsule होता है। ये स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, अभी आपके सामने इस समय पहला Knowledge-Capsule चल रहा है, ठीक है। पहली बार Basics के बाद पहली बार आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत पड़ी है, तो एक थ्योरम भी मैंने आपको दिखाई थी प्रीवियस वीडियो में Automorphism की सीरीज में, जहां आपको प्रॉब्लम हुई थी और उस प्रॉब्लम की वजह से हम लोग यहाँ पे Knowledge-Capsule डिस्कस कर रहे हैं। और Knowledge-Capsule के पहले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, Klein B four group introduce कर लिया था, साथ ही composition scheme method, finite group theory में कंपोजिशन स्कीम मेथड से कैसे एग्जाम्स देखते हैं, closure, associativity, existence of identity और इनवर्स, उन उस चीज़ों को भी हमने देख लिया था, ठीक है। अभी इस वीडियो में हम क्या करेंगे, method to prove सब ग्रुप, यानी कि कोई आपका जी अंडर स्टार ग्रुप हो गया, ठीक है, सो गुड, ये आपका जी अंडर स्टार ग्रुप हो गया, लेकिन जी का अगर कोई सबसेट एच है, नॉन एम्प्टी सबसेट, तो ये सबसेट एच जो है जी का सब ग्रुप, अगर ये एच खुद भी ग्रुप हो जाए तो जी का सब ग्रुप है, तो ये जी का सब ग्रुप है या नहीं, अगर है तो कैसे प्रूफ करेंगे इस चीज़ को हम यहाँ देखेंगे। चीज़ें बहुत छोटी छोटी लेकिन क्लियर एक्सप्लेनेशन होना चाहिए चीज़ों का, आपको स्टेटमेंट समझ में आने चाहिए, एडिशनल नॉलेज चाहिए, ठीक है। तो देखते हैं इसको, if G star is a group and H is a subset of G, अगर जी स्टार कोई ग्रुप है, एच उसका सबसेट है नॉन एम्प्टी सेट जी का, then H is a sub group of G, H sub group हो सकता है जी का, अगर कैसे प्रूफ करेंगे, फॉर एनी, एनी जब मैं बोलूँ तो मतलब रैंडम एलिमेंट्स का सिलेक्शन हो रहा है, यानी कि वो हर एक एलिमेंट को कवर अप कर लेगा, फॉर एवरी समझिए आप इसको। A B belongs to H, उस non empty set A B को बिलोंग, एच को बिलोंग करने वाले दो एलिमेंट्स हम लेते हैं, और अगर A star B, star binary operation वही आपका है, ए स्टार बी इनवर्स हम करते हैं, वो जो प्रोडक्ट आए आपका वो एच को ही बिलोंग करे, ऐसा अगर हो रहा है तो आपका एच जो है सबसेट जो है नॉन एम्प्टी सेट जी का, वो आपका सब ग्रुप हो जाता है, ठीक है। एक एग्जांपल से हम समझते हैं इसको, सब ग्रुप प्रूफ हम कैसे करते हैं, एक एग्जांपल से इस चीज़ को समझेंगे। जैसे हमने सबसे पहले जब आपको ग्रुप इंट्रोड्यूस कराया Basics में, मैं लिंक भी दे देता हूँ, ऐसे बोलता हूँ कि मैथमेटिक्स में हर एक वीडियो में रिपीटिशन पॉसिबल नहीं होता है चीज़ों का। क्लियर एक्सप्लेनेशन के लिए मैं आपको हर एक चीज़ प्रोवाइड तो कर सकता हूँ, लेकिन रिपीटेशन पॉसिबल नहीं होता है, तो आपको मेरे सारे वीडियोज वन बाई वन देखने होंगे चीज़ें क्लियर होने के लिए, ठीक है।
तो जब मैंने Basics बताया था उसमें बोला था आर अंडर एडिशन एक ग्रुप है, रियल नंबर का सेट है ये आर, और इसको प्रूफ भी करा था। अभी आर रियल नंबर्स का जो सेट है उसका सबसेट जेड अगर इंटीजर ले लें, आप अच्छे से जानते हो कि इंटीजर जो है वो आपका कंटेन करता है रियल नंबर में। रियल नंबर बड़ा सेट है, उसके अंदर इंटीजर्स आपके एक दो तीन चार आते हैं। रियल नंबर में तो एक बटे दो तीन बटे चार फ्रैक्शंस सारी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। तो रियल नंबर अंडर एडिशन एक ग्रुप था और जेड आपका जो है ऑब्वियसली ये सबसेट है आर का। अभी अभी ऊपर आपने पढ़ा एच अगर सबसेट है जी का, एच अगर सबसेट है जी का, तो आप उसे कैसे प्रूफ कर रहे थे कि वो सब ग्रुप हो जाएगा। सब ग्रुप के लिए एक तो चीज़ है कि आप प्रूफ कर लो उसे ग्रुप है, लेकिन फिर वहाँ चारों axiom closure, associativity, existence of identity और इनवर्स को चेक करना होगा। उससे बचने के लिए हमने क्या कहा कि अगर आप ऐसे कर लो कि for A B belongs to H, उस non empty set A B को बिलोंग करने वाले दो एलिमेंट आप उठाओ और एक का इनवर्स को एग्जिस्ट कर जाए, ए स्टार बी इनवर्स उसमें बिलोंग कर जाए उसी सबसेट में, तो बोल देते थे कि एच आपका सब ग्रुप हो जाएगा, ठीक है, एच आपका सब ग्रुप हो जाएगा। तो आर अंडर एडिशन आपका एक ग्रुप है, जेड इंटीजर्स का जो सबसेट है, चेक करते हैं कि ये ग्रुप ये सब ग्रुप है कि नहीं, रियल नंबर्स वाले ग्रुप का ये सब ग्रुप है कि नहीं। तो फॉर एवरी दो एलिमेंट हमने ए बी लिए इंटीजर्स के। अभी इंटीजर्स का इनवर्स, एक चीज़ और मैं यहाँ पे क्लियर बता दूँ आपका कि जो आपका ग्रुप है, जैसे ग्रुप है अंडर स्टार बाइनरी ऑपरेशन, तो आप सबसेट एच की तो बात कर लिए, लेकिन ये सब ग्रुप होगा यानी कि ये ग्रुप होगा, और ग्रुप होने के लिए इसको एच को बाइनरी ऑपरेशन भी तो चाहिए, तो ये बाइनरी ऑपरेशन कहीं और से लाने नहीं जाएगा, ये अपने पेरेंट ग्रुप का बाइनरी ऑपरेशन ही कॉपी करेगा, यानी कि एच भी अंडर स्टार ही इसकी पॉसिबिलिटी है ग्रुप बनने की, यानी कि एच जो है सब ग्रुप हुआ मतलब under star binary operation star ही ये लेगा, कहीं और से लेने नहीं जाएगा। तो आर अंडर एडिशन ग्रुप था, तो इंटीजर्स वाला सबसेट अगर सब ग्रुप बनता है बाय द वे, तो ये एडिशन के रिस्पेक्ट में ही बनेगा सब ग्रुप, ऑपरेशन आपको पेरेंट का ऑपरेशन ही वो कॉपी करेगा। तो ए बी दो एलिमेंट हमने लिए जेड से रैंडमली। ए इनवर्स की बात कर लें तो जो इनवर्स होते हैं एडिटिव ग्रुप में वो नेगेटिव्स होते हैं, ये चीज़ें Basics में क्लियर हुई। तो ए इनवर्स माइनस ए आएगा, नेगेटिव्स जो होते हैं एज इनवर्स सर्व करते हैं, तो ए इनवर्स जो है वो माइनस ए है, और आपको इंटीजर में पता है वन अगर बिलोंग कर रहा है जेड को इंटीजर्स को तो माइनस वन भी तो वही होता है, टू अगर है तो माइनस टू भी तो इंटीजर ही होता है, यानी कि ए इनवर्स जो नेगेटिव ऑफ ए है वो आपका बिलोंग करेगा जेड में, ये चीज़ क्लियर है। अभी बी इनवर्स में बात कर लें तो negative of B, integer plus minus दोनों बिलोंग करते हैं। अभी मैंने बोला था कि ए स्टार बी इनवर्स ये अगर बिलोंग कर जाए उसी एच में सबसेट में, तो यहाँ पे देखते हैं ए स्टार बी उसी में बिलोंग कर रहा है कि नहीं। ए स्टार आपका एडिशन है तो एडिशन रखा, बी इनवर्स बी इनवर्स है, ए को एज इट इज रखा, स्टार आपका प्लस आता है यहाँ पे, लेकिन बी इनवर्स जो इनवर्स एलिमेंट्स होते हैं एडिटिव ग्रुप में वो नेगेटिव होते हैं, तो नेगेटिव की वजह से बी इनवर्स माइनस बी आपका आ गया। अभी ए माइनस बी ये भी एक इंटीजर है तभी तो जेड को बिलोंग कर रहा है, लेकिन इंटीजर कैसे देखिए, दो इंटीजर्स आप टू ले लीजिए थ्री ले लीजिए, इनका डिफरेंस करिए, कोई भी दो इंटीजर्स आप लीजिए उनका डिफरेंस करिए, अगेन इंटीजर आएगा।
ये मैंने लिखा भी है कि difference of two integers is again a integer, इसलिए ए बी इनवर्स जेड को बिलोंग कर रहा है, that is A plus B inverse belong to Z, या मैंने लिखा है ए कंपोजिट बी इनवर्स जेड को बिलोंग कर गया। मैंने एक एग्जांपल से आपको दिखा भी दिया कि कैसे सब ग्रुप प्रूफ करते हैं। इस तरीके आपका इंटीजर्स का जो सबसेट था आर के रिगार्डिंग वो आपका सब ग्रुप हो गया, ठीक है, वो आपका सब ग्रुप हो गया। तो सब ग्रुप कैसे प्रूफ करेंगे ये चीज़ यहाँ से क्लियर हो गई आपको। जल्दी जल्दी आगे बढ़ते हैं क्योंकि ये एडिशनल सेशन है आपका, तो इसको जल्दी जल्दी करेंगे लेकिन क्लियर करते हुए ही चलेंगे, ठीक है। तो साइक्लिक ग्रुप की बात अभी हमको करनी है, इसकी भी आगे ज़रूरत पड़ेगी आपको, ये इन्फॉर्मेशन आपको देनी है। ग्रुप वर्ड्स या तो आपको पता है साइक्लिसिटी क्या है, देखेंगे, लेकिन उससे पहले हमें ऑर्डर ऑफ एलिमेंट्स देखने होंगे जो कि मैंने आगे लिख रखा है। क्यों देखने होंगे? क्योंकि साइक्लिक ग्रुप में उसकी ज़रूरत है। इन सारी चीज़ों को मैं इंट्रोड्यूस करूँगा आपसे। ऑर्डर ऑफ ग्रुप की ज़रूरत पड़ेगी आपको और ऑर्डर ऑफ एलिमेंट की वो पहले देख लेते हैं कि ग्रुप और एलिमेंट्स के लिए ऑर्डर क्या होता है। तो अगर जी अंडर स्टार आपका कोई ग्रुप है then number of elements in G या कार्डिनलिटी ऑफ जी। आपको ये चीज़ पता होगी कि कोई भी नॉन एम्प्टी सेट जो होता है, जैसे मैंने बोला जी आपका नॉन एम्प्टी सेट है तो इसमें कुछ एलिमेंट्स फाइनाइट हो है ये सेट या इनफाइनाइट है। अगर इसमें जैसे वन टू मैंने लिख दिया, दो एलिमेंट्स हैं, तो बोलते हैं जी की कार्डिनलिटी जो है वो दो है। जी की कार्डिनलिटी एन ऑफ जी ऐसे लिखते हैं सेट थियरी में, कार्डिनलिटी जो है आपकी दो है। अभी यहाँ क्या करते हैं ग्रुप के रिगार्डिंग क्या बोलते हैं कि अगर G non empty set under star binary operation है और जी आपका जो सेट है इसमें आपके दो एलिमेंट्स हैं, फाइनाइट नंबर काउंटिंग आ गई, दो हैं, तीन है, दस एलिमेंट हैं, तो फाइनाइट ग्रुप बोल देते हैं इस जी की वजह से। और अगर इनफाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स जैसे वन टू डॉट डॉट, जैसे रियल नंबर वाला था तो real number under addition real number ढेर सारे थे, तो ये इनफाइनाइट इसमें नंबर थे, इसकी कार्डिनलिटी रियल नंबर वाले सेट की इनफाइनाइट है, तो ये ग्रुप आपका इनफाइनाइट ग्रुप हो गया था। तो कार्डिनलिटी क्या है आपको पता है सेट में, उसमें कितने एलिमेंट्स हैं, तो number of elements in G, जो जी आपका नॉन एम्प्टी सेट ग्रुप में उसमें कितने एलिमेंट्स हैं उसी को बोलते हैं ऑर्डर ऑफ जी। जो अभी तक कार्डिनलिटी थी उसी को अपनी लैंग्वेज में हम ऑर्डर बोलेंगे, यानी कि जी में जितने एलिमेंट्स हैं वही डिफाइन करते हैं कि ऑर्डर ऐसे लिखते हैं ओ ऑफ जी, मतलब ऑर्डर ऑफ जी कितने हैं, जो कार्डिनलिटी जी की है four five six. Finite groups के लिए फाइनाइट नंबर्स आएंगे, अगर इनफाइनाइट ग्रुप आपका है तो कार्डिनलिटी वहाँ पे क्या होगी आपकी इनफाइनाइट होगी, ऑर्डर ऑफ ग्रुप आपका इनफाइनाइट आएगा, ठीक है। अभी ऑर्डर ग्रुप के लिए तो बात कर लिया, एलिमेंट्स के रिगार्डिंग ऑर्डर क्या होता है, तो इफ ए, ए कोई एलिमेंट है जी का सच दैट ए कोई एलिमेंट है जी का और उसकी प्रॉपर्टी वो क्या कर रहा है कि वो खुद से उसको कंपोज करें हम again and again again again, A को हम कंपोज करें ए से फिर ए से, और ये तब तक हम करें जब तक कि वो उस ग्रुप की आइडेंटिटी दे दे, उस ग्रुप की ये कंपोज करके उस ग्रुप की आइडेंटिटी दे दे, और जब वो आइडेंटिटी दे दे तो वही मेथड स्टॉप कर दे रहे हैं। और मान लीजिए इसने एम टाइम में आइडेंटिटी दिया, लेकिन एम पे शर्त क्या है कि एम लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर है। आप ये कोशिश कब तक जारी रखेंगे, किसी एलिमेंट को आपने पिक किया ग्रुप से उसका ऑर्डर निकालना है तो उसको सेल्फ कंपोजिशन करिए, अगेन एंड अगेन उसका खुद से कंपोजिशन करिए और एलिमेंट्स जो आ रहे हैं न्यूली बर्थ उनको देखिए, वो अगर आइडेंटिटी नहीं तो फिर से कंपोज करिए। तो ये चीज़ तब तक आप करिए, मिनिमम टाइम्स करना है आपको। जैसे तीन बार में मान लीजिए तीन बार में आपको आइडेंटिटी मिल गया, A star A star A, तीन बार में आपको आइडेंटिटी मिल गया, तो अभी फिर फर्दर सिक्स टाइम भी मिलेगा, ट्वेल्व टाइम भी आपको मिलेगा, वहाँ नहीं जाना, मिनिमम जितनी बार में मिल जाए वहीं रुक जाइए और काउंट कर लीजिए कि how many times you have got the identity element, कितनी बार में आपको आइडेंटिटी मिला। तो जितनी बार में आपको आइडेंटिटी मिला वो जो एम नंबर होता है लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर, उसी को बोलते हैं उस एलिमेंट का ऑर्डर है, order of that element is M, ये ऑर्डर ऑफ एलिमेंट हो जाता है, ठीक है। ऑर्डर ऑफ एलिमेंट ये हो जाता है कि कितनी बार में वो कंपोज हुआ। अभी एक एग्जांपल में हम देख भी लेते हैं कि ऑर्डर ऑफ ग्रुप क्या है, ऑर्डर ऑफ एलिमेंट क्या है। एक एग्जांपल में देखेंगे G under multiplication such that G आपको नॉन एम्प्टी सेट है। फाइनाइट ग्रुप्स के एरिया रीजन में हम लोग इंटर कर रहे हैं, तो आपको जैसे क्लाइन बिफोर देखने को मिला, वैसे ये भी एक ग्रुप बहुत ही पॉपुलर ग्रुप है। इसमें जी जो नॉन एम्प्टी सेट है उसमें क्या होते हैं, one minus one I minus I, I आपको पता है under root minus one complex analysis में, और पहले भी मैंने इंट्रोड्यूस कर दिया इसको Besics में। तो जी आपका नॉन एम्प्टी सेट ऐसे है और अंडर मल्टीप्लिकेशन ये ग्रुप है, अभी मैं बोल दे रहा हूँ, शायद मैंने आगे वेरिफिकेशन किया भी है, वो है इसका, आपको मिल जाएगा इसी कैप्सूल में, लेकिन अभी के लिए आप मानिए कि ये ग्रुप है अंडर मल्टीप्लिकेशन, ये जो non empty set define screen पे दिख रहा है, ठीक। तो यहाँ पे अपने ग्रुप वाले कॉन्सेप्ट को हम जरा लगाते हैं, ऑर्डर ऑफ ग्रुप वाले को। जी के पास कितने एलिमेंट्स हैं, वन टू थ्री फोर, तो ऑर्डर ऑफ जी हम क्या लिख सकते हैं, कार्डिनलिटी जी की क्या है, फोर, फाइनाइट है ना, तो फाइनाइट ग्रुप्स हैं ये, ऑर्डर ऑफ जी फोर हो गया। अभी आ, हम एलिमेंट्स के ऑर्डर की बात अगर करना चाहें, एलिमेंट्स के ऑर्डर की बात करना चाहें तो चलिए सबसे पहले आइडेंटिटी पॉपुलर है, आइडेंटिटी एलिमेंट ही उठा लेते हैं जी का और देखते हैं कितनी बार में ये दे रहा है। आइडेंटिटी एलिमेंट की खास बात क्या है, इसको कंपोज करने की जरूरत नहीं, खुद ही ये आइडेंटिटी तो दे रहा है ना, यानी कि वन टाइम सिंगल बिना कंपोजिशन के आइडेंटिटी दे रहा है। तो आइडेंटिटी एलिमेंट किसी भी ग्रुप का हो उसका ऑर्डर जो होता है वो वन होता है, उसका ऑर्डर वन होता है। अभी चीज़ें और क्लियर होंगी, अदर एलिमेंट्स लेते हैं हम। जो यहाँ पे ये ग्रुप था, आप मान लीजिए इस बात को आगे वेरिफिकेशन कर देंगे हम। यहाँ पे आइडेंटिटी एलिमेंट क्या आपका था, यहाँ पे आइडेंटिटी एलिमेंट आपका वन था। मैं आपको एडिशनली बता रहा हूँ क्योंकि अभी आपने इसकी कंपोजिशन स्कीम नहीं देखी, आपने खुद प्रूफ नहीं करा, आगे करेंगे तो आप थोड़ी देर के लिए मानिए मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे आइडेंटिटी एलिमेंट आपका वन है और वन कितनी बार में वन दे रहा है, एक ही बार में, तो वन का आइडेंटिटी का ऑर्डर जो है वो आपका वन आ गया। अभी अदर एलिमेंट्स की बातें करेंगे, माइनस वन की बात अगर हम करें तो यहाँ माइनस वन देखिए, माइनस वन को मैंने एक बार कंपोज करा, आइडेंटिटी उसने दे दिया। अभी मैं दो बार माइनस वन को मैंने एक बार कंपोज करा, उसने आइडेंटिटी दे दिया, वन दे दिया। मैं दो बार मैं आगे आगे प्रोसीड नहीं करूँगा क्योंकि मुझे मिनिमम नंबर चाहिए, वो एम मुझे मिनिमम चाहिए। कितनी बार डिस्प्ले हुआ मेरा एलिमेंट, दो बार। तो ये जो दो काउंटिंग है यही बड़ी इंपॉर्टेंट है इस माइनस वन के लिए। ये काउंटिंग जो टू है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है माइनस वन के लिए, ये उसका ऑर्डर डिफाइन कर देगी, ठीक है। ऐसे अदर एलिमेंट से भी करेंगे, जैसे कि आई के लिए बात कर लें हम, आई के लिए बात कर लें, I dot I compose करेंगे, आई स्क्वायर आएगा, आई स्क्वायर आएगा, आई स्क्वायर मतलब माइनस वन आइडेंटिटी तो आया नहीं, तो मैं यहाँ मैंने नहीं रुका मैं, क्योंकि अभी यहाँ पे मैं माइनस वन पे पहुँचा हूँ। अगेन माइनस वन को मैंने आई से करा, यहाँ तीसरे स्टेप तक मैं आपको करके बता रहा हूँ, तो ये माइनस आई आया, आइडेंटिटी एलिमेंट तो आया नहीं, आइडेंटिटी एलिमेंट वन है आपका। फर्दर माइनस आई का आई से हमने किया तो ये minus I square of minus one आएगा। ये आप कर सकते हो खुद ही रफ पे बैठ के घर पे। तो ये आपका अभी जब आई को आपने चार बार कंपोज करा, ये चार बार फोर टाइम थ्री टाइम इसमें कन्फ्यूजन क्या होती है कि ये जो कंपोजिशन लगा है आपका, ये वही वाली स्टोरी हो गई, आपको पता होगा दस मीटर कपड़ा है और नाइन टाइम्स आप कट करोगे तो कुछ लोग बोल देते हैं टेन टाइम कट करेंगे, लेकिन नहीं, एट टाइम करोगे ठीक है भैया अच्छा, लेकिन नाइन टाइम्स जब आप करोगे, नौवीं बार जब कट करोगे तो दोनों पीसेज अलग हो जाएंगे, तो वन कम होता है। यहाँ पे जब भी बोलूँ कितनी बार कंपोज किया तो आपको ये कंपोजिशन तो तीन बार दिख रहा है, लेकिन आप क्या करिए ऑर्डर के रिगार्डिंग आप देखिए कि आपका एलिमेंट कितनी बार डिस्प्ले हुआ है इस प्रोसेस में। फोर टाइम डिस्प्ले हुआ ना, तो इस फोर को काउंट कर लीजिए आप। और ध्यान रखिए अगेन अगेन एंड अगेन बड़ा इंपॉर्टेंट है कि वो मिनिमम होना चाहिए, लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर। जैसे फोर टाइम करने बाद आइडेंटिटी आ गया तो बिल्कुल आगे मत बढ़िए। ये फोर अब आई के लिए इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि आई का ऑर्डर फोर आ गया, ठीक है। अभी I hope आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि ऑर्डर ग्रुप का क्या होता है, एलिमेंट क्या क्या होता है। तो साइक्लिक ग्रुप पे हम लोग चल सकते हैं, बशर्ते आपको मेरी इस बात पे विश्वास हुआ हो कि ये ग्रुप था या नहीं। चलिए दिखा भी देते हैं कि जो जी अंडर मल्टीप्लिकेशन मैंने आपको इतनी देर से बोला ग्रुप था, और उसी के रिगार्डिंग मैंने आपको दिखा भी दिया कि ऑर्डर्स क्या होते हैं, उसका वेरिफिकेशन भी आप देख लें, उसका वेरिफिकेशन भी आप देख लें जल्दी से। तो वेरिफिकेशन उसका देख लेते हैं, जी अंडर मल्टीप्लिकेशन ग्रुप था कि नहीं, जी जहाँ पे आपका one minus one I minus I था। अभी ये आपको देख रहा होगा स्क्रीन से देख के पता होगा कि मैं कंपोजिशन स्कीम का सहारा लेने वाला हूँ, और क्यों ना फाइनाइट ग्रुप थियरी मैंने आपको बता ही दिया कि फाइनाइट ग्रुप्स हैं तो अगर पॉसिबल है तो हम कंपोजिशन स्कीम का यूज करते हैं। कंपोजिशन स्कीम का यूज किया, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं, वन वन आया, वन माइनस वन, ये आपको पता है कि इसके रिगार्डिंग रिजल्ट्स आप करके कैलकुलेट खुद निकाल सकते हो ये चीज़, ठीक है। वहाँ पे मैंने एक बार बता दिया। अभी ये आप निकाल सकते हो, और इसको निकालने पे मैं यहीं पे चीज़ें क्लियर कर दे रहा हूँ। क्लोजर कैसे चेक करते थे, ये जो रिजल्ट वाला है पोर्शन, इसको पूरा देखिए ध्यान से। इसमें क्या कोई ऐसा एलिमेंट है जो जी प्रोवाइड किया गया है आपका one minus one I minus I, इन चारों के अलावा कोई और एलिमेंट आ रहा है इसमें? नहीं, वो चारों एलिमेंट इन्हीं के आ रहे हैं, मतलब जी को बिलोंग करें, क्लोज हो गया सेट आपका, जी क्लोज्ड हो गया। अभी मैंने क्या बोला था, आइडेंटिटी एलिमेंट कैसे पता करेंगे, मैंने आपको शुरुआत में बोल दिया ना कि वन आपका आइडेंटिटी एलिमेंट आप मान लीजिए, लेकिन कैसे मान लीजिए। अब यहाँ देखिए ग्रुप जो कंपोजिशन स्कीम है, यहाँ पे मैंने बोला था जो पेरेंट ग्रुप है, ये पेरेंट ग्रुप बोला था, ये आपका पेरेंट कॉलम बोला था, तो कौन सा वो एलिमेंट है जिसकी एबिलिटी ये हो जाए कि वो पेरेंट ग्रुप को कॉपी करवा दे। ये पेरेंट सॉरी पेरेंट रो को, ये पेरेंट रो है, इससे रिजेम्बलेंस नहीं हो रही है, यहाँ कॉपी नहीं हुआ, यहाँ नहीं हुआ, ठीक है। लेकिन ये पेरेंट रो जो आपका, ये पहली बार में ये देखिए कॉपी हो गया, one minus one I minus I as it is आ गया।
और ये काम किया किसने, किस एलिमेंट ने किया, ये वन ने किया, वन कंपोज होता चला गया इस रो से और एज it is उसी को कॉपी करवा दिया। तो ये वन जो आपका है ये आइडेंटिटी एलिमेंट है। ऐसे आप कंपोजिशन स्कीम से आइडेंटिटी एलिमेंट निकालते हो, मतलब कि क्लोज्ड भी हो गया जी आपका, आइडेंटिटी एलिमेंट भी उसके पास है, एसोसिएटिविटी है बाय the way, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो कि प्रोडक्ट्स जो हैं सब वही आ रहे हैं, किसी भी ऑर्डर में आप कर लीजिए वही आएँगे, एसोसिएटिविटी है। इनवर्स की चिंता हमें और करनी है, इनवर्स की चिंता करनी तो हर रो में आइडेंटिटी एलिमेंट का होना जरूरी है। पहली रो में आइडेंटिटी एलिमेंट यहाँ है, आइडेंटिटी एलिमेंट बना कैसे, वन और वन कंपोज हुए तो बना पहली बार में, वन और वन कंपोज हुए तो बना, यानी कि ए स्टार बी से अगर आइडेंटिटी बना है तो आइडेंटिटी बना है तो हम बोलते थे ए इनवर्स बराबर बी, ऐसे हमने Basics में पढ़ा है। तो ये आइडेंटिटी बना वन वन से, इसको ऐसे वन डॉट वन आइडेंटिटी है तो वन का इनवर्स वन, आइडेंटिटी वैसे भी सेल्फ इनवर्स होता है, मैंने आपको बता रखा है, क्लाइन बी फोर में भी आपने देखा हर जगह यही होता है। दूसरे रो में क्या हुआ, वन आपका बना है माइनस वन माइनस वन की वजह से, तो ये minus one dot minus one, अभी माइनस वन का इनवर्स माइनस वन आ गया। यहाँ सारे सेल्फ इनवर्सेज नहीं है, परेशान ना होइए। तीसरे रो में आपका ये आइडेंटिटी बना है, किसकी वजह से बना, ये आई और माइनस आई की वजह से बना, I dot minus Y, I और माइनस आई की कंपोजिशन से आपका ये वन बना, ठीक है। और इससे इसका मतलब क्या है कि आई का इनवर्स आपका माइनस आई है, ऐसे देख सकते हैं हम। आइडेंटिटी ढूंढिए हर रो में और उस देखिए किसके करस्पॉन्डिंग बना है, तो इनवर्स भी एग्जिस्ट कर रहा है। अब आपको तो मानना ही होगा ना कि जी अंडर मल्टीप्लिकेशन ये ग्रुप था, जिसके रिगार्डिंग मैंने आपको ऑर्डर ऑफ एलिमेंट और ऑर्डर ऑफ ग्रुप दिखा दिया था। तो जी आपका ग्रुप हो गया और अभी हमको चलना कहाँ है, अभी हमको चलना है साइक्लिक ग्रुप पे, लेकिन टाइम हो चुका है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Knowledge-Capsule ही अभी चल रहा है और ये देखना बहुत ज़रूरी है आपको, क्योंकि उस थ्योरम को मैंने आपको, इसीलिए थ्योरम मैंने पहले आपको प्रॉब्लम दिखाई थी कि वहाँ प्रॉब्लम हुई ना, नॉर्मल सब ग्रुप क्या है, सब ग्रुप क्या है। इवन आपको ये चीज़ें पता हो सकती हैं, अलजेब्रा आप स्टार्ट कर रहे हो, पढ़ रहे हो अलजेब्रा का पेपर, तो सेकेंड ईयर में भी आपको बताया गया होगा, बट बाय the way अगर आपको नहीं पता है तो मुझे क्लियर एक्सप्लेन करना है अपनी चीज़ों को, इसलिए मैंने आपको वो चीज़ बताई है। अभी साइक्लिक ग्रुप नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जब आपसे, तो साइक्लिक ग्रुप मुझे डिस्कस करना है आपसे, ये साइक्लिक ग्रुप डिस्कस करना है और उसके लिए ऑर्डर्स की ज़रूरत थी, order of element, order of group. तो मैंने इस वाले जी डॉट, जहाँ पे मैंने जी क्या बोला आपसे, one minus one I minus I, ये ग्रुप लेके मैंने आपको कंपोजिशन स्कीम का भी एक बार और यूज करके दिखा दिया और आप मान गए, प्रूव भी कर लिया आपने कि ये ग्रुप होता है। इसके रिगार्डिंग ऑर्डर्स की बातें कर ली। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं साइक्लिक ग्रुप के लिए, ठीक है।